सबी देसों में सबसे मेंती देश माना जाने वाला जापान लबग 6800 दिपो से मिलकर बना है जापान प्राकर्तिक अपदाव के कारण कई बार तबाह हो चुका है लेकिन इस सब के बावचूद जापान ऐसी परसितियों से बहुत जल्द उबर जाता है आज की इस वीडियो में हम जापान के बारे में कुछ ऐसे रोचक तत्यों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिनने सुनकर आप हैरान रह जाएंगे नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है रजनिकां चौहान और आप देख रहे हैं रहे रहे शटोप शो लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीजिस लाल रंग के सब्सकाइब के बटन को नीचे जाकर दबा दीजे और साथ में लगी घंटी के निशान को भी दबा दीजे ये है बिल्कुल फ्री बस इससे हमारी सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहेगी तो चलिए शुरूआत करते हैं यदि आप आजकल हमारे देश भारत के अखबार उठा कर देखेंगे तो जादातर खबरे राजनीती, अपराद व्य मूवी मसाला आदी से संबंदित होती है लेकिन जापान में ऐसा बिल्कुल नहीं है यहां के अखबारों में केवल आधुनिक तकनीक और रोजमर्रा के जीवन में काम आने वाली उपयोगी खबरे ही चपती है एक छोटे से देश जापान में 50,000 लोग ऐसे रहते हैं जिनकी उम्र सो वर्स से भी अधिक है जापान में परतेग वर्स 1500 से भी जादा भुकम बाते हैं अथार्थ ओस्तन चार भुकम जापान में परते दिन आते है लेकिन इसके बावचू जापान दुनिया की दूसरी सबसे सशक्त वे बड़ी अर्थवैस्ता वाला देश है हमारे देश में जहां नरसरी के बच्चे को भी पहली क्लास में पहुँचने के लिए परिक्षा देनी होती है वही जापान में जब तक बच्चे दस वर्स के न आई जाती है चोका देने वाली बात यह है कि इस मचली को केवल लाइसेंस प्राप्त कर चुके रसोया ही पका सकते है जो कि इस डिस्क को कश्टमर को प्रोसने से पहले खुद चकते है कि कहीं जहरीली तो नहीं इस लाइसेंस को प्राप्त करने में रसोये को साथ से लेकर 11 साल तक का लंब समय लग जाता है आप हैरान रह जाएंगे कि जापान में 90% से भी अधिक मोबाइल वाटर प्रूफ है क्योंकि जापान के लोगों को नहाते समय भी मोबाइल यूज करने का शोक है आज जहां भारत में अपनी मातर भाषा हिंदी में काम करना वैब बोलना कई बार सर्मिंद्गी का कारण बन जाता है वहाँ जापान में सिक्षा समेथ सभी सरकारी कामकाज वहाँ की मातर भाषा जापानी में ही होते है दूसरे देश की यात्रा करते समय जापानी लोग ट्रांसलेटर का प्रियोग करते हैं अपनी बासाया प्रियोग करने में जापानी लोग फक्र महसूस करते हैं जापान की साखसरता दर 100% है जो कि दुनिया के सभी देशों में सबसे ज़ादा है जापान में बहुत सी बिल्डिंग ऐसी है जिनके बीच से होकर हाईवे गुजरता है पूरी दुनिया में जापान एक ऐसा देश है जो अपने देश की नागरिकता किसी मुशलिम को नहीं देता यहां मुसलिमों को किराई पर कमरा मिलना भी नामुम्किन है जापान में लोग अमने अकिलेपन को दूर करने के लिए गर्ल्फरेंड वेब वाइफरेंड किराई पर ले सकते है अब आप हमें कमेंट बोक्स में बताएए कि जापान की तरह भारत देश का भी सारा कामकाज हमारी मात्रबाशा हिंदी में होना चाहिए या नहीं वीडियो को फेस्बुक वटसब ट्विटर पर शेर भी जरू कीजिए जैहिन जैभारत